लोगों से हाथ ना मिलाएं सिंटम्स हैं वो यह है कि सुखी खासी, तेज बुखार इसका सबसे अच्छा इलाज यही है कि आप इसके बचाव जितना कर सकते हैं अब ना वो करें कि आप सोशल डिस्टेंसिंग को ना भूलें दोस्तों आज हैं हम डॉक्टर सचिन गुपता जी के साथ जो एक डॉक्टर भी है और IPS ऑफिसर हैं और ADCP के तोर पे रुध्याना में तैनाथ हैं तो इनसे कोविड नाइंटिन के बारे में बात करते हैं सर कोविड नाइंटिन के बारे में आप कुछ बताइए कि यह किस तरह की विमारी है और किस तरह से इससे बचा जा सकता है जैसे कि आप सब जानते हैं कि COVID-19 एक नया तरह का बाइरस स्टेन है जो कि दुनिया ने को देखने को मिल रहा है और जिसके समानता जो सिंटम्स हैं वो यह है कि सूखी खासी तेज बुखार इसके साथ सा कुछ अनकॉमन सिंटम्स भी हैं जैसे कि किसी के डाइरिया हो रहा है कुछ किसी के पे क्योंकि यह नई बिमारी है इसकी अभी तक कोई वैक्सीन या कोई दवाई इजाद नहीं हो पाई है और आप इसका सबसे अच्छा इलाज यही है कि आप इसके बचाव जतना कर सकते हैं अब ना वो करें सब जैसे पुलिस ने कर्फियू लगा रखा था और दीरे दीरे पुलिस कर्फियू में डील दे रही है क्या कॉविट-19 का खत्रा लुध्याना से टर गया है देखिए इस चीज को मैं इस तरह से कहूंगा कि यह कोविट-19 एक नया नॉर्मल है इस न्यू नॉर्मल के साथ हम लोगों को अपनी जिनी सीखनी होगी और इसके साथ अपनी जो अपनी लाइफस्टाइल है उसे मोडिफाई करना पड़ेगा और खत्रा ओविसली कम है कम हुआ है बट टला नहीं है खत्रा उतना ही है बट उसके साथ हम अपनी जिनी को जीना सीखना पड़ेगा यह तो लोग जा रहे हैं तो लोगों को किन-किन चीजों का द्यान लगना चाहिए पुलिस और ऐसे डॉक्टर आपकी क्या इस्ट्रक्शन से हैं देखिए सबसे ज़री चीज है हमें अपने बेसिक सही रख रहे होंगे और बेसिक में यह है कि आप सोशल डिस्टेंसिंग को ना मिलाएं कम से कम लोगों से close contact में आएं चौथी चीज जहां तक हो सके साबून और पानी का इसमाल करके अपने हाथ धोएं अगर आपके पास साबून और पानी अवेलबल नहीं है तो हैंड सेनेडाइजर का प्योग करें बेसिकली हमें इस कोविड-19 के साथ जीना सीखना ह होगा और वो जीने का तरीका यही है कि सोशल डिस्टेंसिंग का नियमे तरूप से पालन करना है सर जैसे कोविड-19 की लड़ाई को पुलिस फोर्स ने फ्रेंट फुट पे लड़ा फ्रेंट लाइन पे लड़ा तो पुलिस ने अपना मॉरल कैसे हाई रखा अपना ऐसा जज़बा कहां से लेकिया ही पुलिस की इतनी भयानक लड़ाई को जो फ्रेंट फुट पे पुलि किया और हम लोग हर तरीके से इसमें इस लडाई में प्रुचाहिद किया एंड जैसे कि आपने इस कहा कि हम अपनी सारी फोर्स का मैं धन्यवादी हूं कि उन्होंने इस इस मौके पे उन्होंने अपना पूरा दमखम दिखाया और कोई भी व्यक्ति अपने ड्यूटी से या उनके बारे में लुध्याना शहर को भी सिंपती है तो आप उसके बारे में दो शब्द क्या बोलना जाएंगी श्री अनिल कोली जी एक बहुती बहादूर बहुती अच्छे और बहुती नेक इंसान थे मेरा स्वभाग्य रहा में उनके साथ काम करने का मुझे मुझे म परिवार के साथ मेरी पूरी संवेधना है जिस तरह से हमने अपने एक ACP सापको खोई आप जी समझ सकते हैं इस पिर मेरी यही अपील है कि आप इसे हलके में ना लें पोलिस और सरकार दुआरा जैसे भी आपको निर्देश दिये जा रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग के मास प प्लीज फॉलोग करें सर एक आपकी जो एडिशनल से हैं मैडम गरेवाल वो ठीक होके भी आई हैं और उन्होंने फेस्बुक पर लाइड होके भी बताते रहे लोगों को उनके बारे में आप कैसे शब्द ब्यान करेंगे पहले तो मैं कहूंगा कि उनका स्वागत करूगा कि वो ठीक होके आया हैं और वो ही नहीं उनके साथ जो दूसरे उनके और साथी हैं ये साई सुकदेव जी और हमारे कॉंस्टिबल परमजोज जी वो भी ठीक होके आ गए हैं इन सबसे आप इंस्पिरेशन लें कि अगर आप मेंटली पॉजिटिव हैं अपनी हेल्थ को सही रखते हैं तो आप इस बिमारी से ठीक भी हो सकते हैं तो जितने भी लोगों को ये बिमारी हो गई है वो हारे नहीं मन से मजबूत रहें द्रड रहें और डॉक्टर उसकी सला का पालन करें आप भी जल्दी ठीक हो कि अपने परिवारों से लौटेंगे और जैसे कि ये ती डूटी पे अक्टिव डूटी पे लौट चुके हैं और गरेवाल जी भी जल्दी ही डूटी जॉइन कर लेंगे सर लुध्याना में NGO's और social workers का किस तरह का सयोग पुलिस को प्राप्त हुआ हैं पूरे लुध्याना शहर के जितने भी जनता है प्लस जो भी NGO's और social workers हैं जिन्होंने हमारे इस समय में इस गड़ी में सयोग दिया उनका धन्यवाद करता हूँ आप लोगों के सहीयों के वज़े से ही हम काफी समाज के जो गरीब और जुरुत बन लोग हैं उनकों सहाथा नेमत रूप से पहचा सके और इससे पता चलता है कि हमारे शहर में मानफता अभी भी बरकरार है लोग एक दूसरे की परवा करते हैं एक दूसरे की देखभाल करते हैं और यही चीज हमको एक इनसानियत का सबक सिखाती है जिसके लिए जो हमने इस समय पे पूरे शहर ने अपने कर्म से यह सावित किया कि हाँ वाकरी लुद्याना के लोग एक दूसरे की देखभाल करने मे सक्षम है सर शुरू शुरू में हजारों एन्राइज बाहर से आये हुए थे ऐसी न्यूज आ रही थी और अभी जब कोविट की का खत्रा टल रहा है तो लाखों मुझदूर लुध्याना में फसे हुए हैं जैसे पुलिस द्वारा निकाला जा रहा है तो इस सारी विवस्ता को पुलिस द्वारा किस तरह मैनेज दिया जाता है और किस तरह देखा जाता है क्योंकि इतना बाखुबी काम करते हुए पुलिस को हमने अपनी लाइफ में देखा देखिए सबसे जोरी चीज है इसके लिए मेटोकलिस प्यानिंग दिजा जैसे कि मैंने कहा हमारे के लिए एक अप बनी हुई है उस आप के थूर रिज़िस्टर शजी है करीब करीब दो लाख लोग उसमें रिजिस्टर भी कर चुके है उच के उस ही के पुलिस तरी जैसे की ट्रीड को उनके शहरों में पहुछा आइज जारा है अब आप जानते हैं कि जैसे जैसे की हौ बहुत सारे लेवर है वो शहर में रुखने अभी शाहिद पसंद करेगी और मेरी अपील भी है कि अगर आपको लगता है कि आपको जुरत नहीं है बाहर जाने की तो आप रुख भी सकते हैं जो हमारे मजदूर भाई हैं उनको कुछ आप विशेश बात बोलना चाहेंगे मैं उनसे यही कहाँगा कि आप घवराएं नहीं किसी भी अफ़ाओं पर यकीन ना करें सरकार आपकी साथ है पूरी पुलिस आपके साथ है जो भी हम आपके लिए जल से जल अगर आप बाहर जा है वो काम पर भी लौट सकते हैं तो अगर आपको लगता है कि आपको यहां पर वेपसाय आपके लिए उपलब्ध है तो और आपको जाने की जूरत नहीं है तो आप रुप भी सकते हैं सर्व कॉविड नाइंटिन करफ्यू के दर्मयान पुलिस और जनता के बीच में सोशल मीडिया ने एक ब्रिज सर्व किया है तो इसकी महतवता सामने आई है तो यह कितना महतव पुलिस के लिए और लोगों के लिए रहा देखिए मीडिया एक बहुत ही परफुल माधियम ह इसमें कोई दोराय नहीं है और सोशल मीडिया एक बहुत ही पोटेंट और बहुत ही एफेक्टिव मीडियम है तो इसमें जिसे कि आप देखें सीपी साफ फेसबुक लाइब पर आके लोगों से रूबरू हो रहे थे उनके सवालों के जवाब दे रहे थे हमारे को बहुत स दूसे मीडियम के तुरू हम भी लोगों की जो भी सहायता हो सकती थी वो कर रहे थे तो यह एक पोटन मीडियम मीडियम है और कम्मुकेशन को मेंटेन रखने का इन इन जिसे अमर्जन टाइम्स में सर लोगों को ऐसा लग रहा था करोना से बचने के लिए एन 95 मास्क जरूरी है और वो बहुत कॉस्टली है आपने फेस्बुक पेज पर आकर लोगों को बताया कि एक रुमाल से मास्क कैसे बनाया जा सकता है और अभी भी मास्क की जरूरत आगे रहेगी और जो गरीब 25 ही पहने आप कोई भी साधारन कपड़े को लें कॉटन के कपड़े को लें चुन्नी को लें रुमाल को लें उसकी तय बांदे और उससे अपना मुह नाक को कवर करके ढखके रहें और जैसे कि मैंने बताया है और फिर दुबारा बताना चाहूंगा कि इसमें कॉसली मास्क की जूरत नहीं है वो डॉक्टर्स और जो फ्रेंट लाइन लोग हैं जो कि पेशेंट्स अडील कर रहें उनके लिए जूरत है आम शहरी आम नागरिक के लिए रुमाल या कपड़े के बने हुए मास्क काफी हद तक प्रयाप्त हैं तो आपको महंगी चीज लेने के पीछे बहागने की जूरत नहीं है आप घर पे अपने अपने मास्क बनाएं उनका प्रयूप करें सर इस कॉविड नाइंटिन के दर्मयान पुलिस एक मा के रूप में नजर आई शहर को जैसे जब जरूरत पड़ी तो डंडा भी उठाया और जब जरूरत पड़ी तो भूखे को अन भी पहुंचाया मुझे लगता है कि पुलिस ने इस बारी जो रोल प्ले किया है कोविड नाइंटिन के दर्मयान खास करके टॉप पुलिस ऑफिसर से सीपी साथ से लेकर एक छोते मलाजिम तक और वलेंटियर्स तक यह बहुत ही एहम रहा है तो इस पूरे रोल को इस चितर को आप किस तरह देखते हैं देखे पुलिस हमेशा ही इसी रोल में रही है यह शायद कोविड के वज़े से हमारा रोल और हमारे केवे काम ज्यादा बखुवी रूप से सामने आये हैं पट पुलिस हमेशा ही इसी रोल में रही है हमारे पुलिस का मकसद है लोगों की मदद करना और उनका स साथ देना और वो हम करते हाएं करते रहेंगे सर जाते-जाते लोगs लोगों को दो शब्ण जो आप बोलना चाहेंगे कि किस तरहां से वह कोईल के साथ जी सकते हैं उसको साथ- और अप्र सकते हैं- देन चर्या सर्द कर सकते हैं- तो इस जबected तक हो सके उनको इस चीज से एक्सपोजर से बचाया जा सके तो वो इंडोर रहे पचास साल से नीचे के लोग जो हेल्दी है फिट है वो धीरे धीरे करके अपने कामों के लौटे सोशल डिस्टेंसिंग का खास ध्यान रखें बाहर जाते वक्त जब भी पब्लिक प्लेस में जाएं मास्क का प्रयोग करें अपने हातों को साबुन और पानी से 20 सेकंड तक नियमेत रूप से धोएं अगर साबुन और पानी का भाव है तो आप सेनिटाइजर इस्तमाल करें और जोरी चीज यह है कि आप मेंटल तौर पे पॉजिटिव रहें इस बिमारी का हम सब मिलके समाज के तौर पे बाहर निकलेंगे तो धन्यवाद सर ये थे डॉक्टर सचन गुपता जिनों ने अपने कीम्ती समय से समय निकाल कर हमें कॉविड नाइंटिन से कैसे प्रवेंशन की जाए सिंटम्स हैं वो यह है कि सुखी खासी तेज बुखार इसका सबसे अच्छा इलाज यही है कि आप इसके बचाव जितना कर सकते हैं अब ना वो करें कि आप सोशल डिस्टेंसिंग को ना भूलें कि आप सकते हैं